कि हैं अग्षाइज का रुणिंग जैसे जैसे कंप्लीट हो रहा है जितने भी पास विद्यारती हैं सफल अभद्यारती हैं जिन्होंने 10 किलोमेटर और 5 किलोमेटर का दौर कंप्लीट करा है उन सभी को अब एक ही कोशन दिख रहा है वह कोशन यही है कि एक्जामनिशन कब क कंडक्ट कराए जाएंगे एक साइज कॉंस्टेबल उत्पाद सिपाई के और जायज भी है क्योंकि इसके जो अगला वड़ाव है वह एक्जामनिशन ही है और रनिंग इतना जो है मेहनत से अगर क्वैलिफाई किये हैं तो उसके बाद जरूरी एक सोच डेवलफ होता है कि फाइनल सेलेक्सिक तक पहुंचे उसी कड़ी में चात्री ये परस्टनल अलगातार करते रहते हैं कि एक्जामनिशन कब होगा तो देखिए एक्जामनिशन आपके नौममर में होने की पूरी-पूरी पॉसिबिलिटीज है कि नौममर में आपके एक्जामनिशन जाएगा ठीक है तो उसी तरह से कुछ पॉसिबिलिटीज यहां भी होगी जैसे ही आपका रनिंग सेप्टमर में खतम हो जाएगा उसका एडिमिट कार्ड वगरा बनते बनते आपके अक्टूर और नौममर में जो है वो फस्ट विक के आस्पास जो है एक्जामनिशन लेन जो है वो सेम है तो देखें इंडिया जी के आपके 40 कोशन पूछे जाएंगे जहरकन जी के आपके 50 कोशन पूछे जाएंगे आपके साइंस से 20 कोशन पूछे जाएंगे और आपके मैथमाटिक से जो है वो 10 कोशन पूछे जाएंगे टोटल 120 कोशन पूछे जाएंगे यह इस लेबल जो है छेतरे काड़े करता का भी है और उतवात सिवाई का भी है इस बुक को लेने से फैदा क्या होगा तो देखती ये बुक पेपर 3 के लिए बनाया गया है जो आपके मेरिट के लिए काफी उप्यूगी सिद्ध होगा क्योंकि इस बुक को पढ़ने से जो है वो आप कहीं न कहीं जो है बहुत हद तक इकी बुक में सारा चीज आपको मिल जाएगा सबसे इंपोर्टन ये भी है कि इसमें गाइड सा प्रैक्टिस पंदर प्रैक्टिस सेट दिया गया है जो आपको परकरने के लिए काफी जो है वो ये है पंदर प्रैक्टिस सेट ये मेरी द्वारा लिखीत पुस्तक है और एक नामी पुब्लिकेशन एक्जाम गुरू पुब्लिकेशन और उनकी टीम और मेरे द्वारा लिखीत पुस्तक है तो इसमें महनत आपको इस पुस्तक क इस बुक को खर दे इसमें मैं वादे के साथ कहता हूँ कि अगर इसको कम्प्रीट कर लेते हैं तो आपके लेंग्विज पेपर जो है खोठा उसमें कॉसंस चूटने की संभावना बहुत कम देगी तो इस बुस्तक को भी ले और पेपर थी पेपर टू दोरों हो गया है बाक पाद से भाई के एक्जाम को निकालने के लिए वह भी मैं एक दू दुनियों बनाने का प्रियास करूंगा लेकिन अभी पेपर थी के लिए पुस्तक ले ले और खोटा के लिए जो है यह पुस्तक आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे इस पुस्तक को ले लिए इस तरह के लगाता है तो एक्जामनेशन जो है वह नौमर मानके चलिए कि नौमर में आपके एक्जामनेशन कंड़क्ट कराये जाएंगे और नौमर में होंगे आप सभी का सुक्रिया धन्यवाद